आज हम NCRT Chapter 3 Current Electricity स्टार्ट करते हैं इसमें हम क्या चीज सिखेंगे इसमें हम basically बात करेंगे जो उने पहरा इमेट था उसमें हमने बात किया था चार्ज क्या होता है और चार्ज कुछ प्रोपरटीज के बारे में हमने दिस पसंद किया था और इनके साथ हमने इसके कुछ फिल्ड के बारे में दिस पसंद किया था ना Electric फिल्ड के बारे में हमने बात किया था फिल्ड एज एसकेलर कॉन्टीज जिसको हमने नाम दिया था potential और उसके बाद में हमने इसके साथ साथ चार्ज की एक property ये भी पड़ी थी कि charge can be stored कि charge बो हो store कर सकते हैं जिसको हमने नाम दिया था जिवाई इसका क्या था वो capacitor ठीक है आज का हमारा discussion क्या है कि जो हमारे बास electric charge होता है उसकी properties के साथ सब भी है where के basis पे हम इस पूच और studies कर दें properties के बारे में आज का हमारा क्या है कि ये जो charge है ये कह सकता हूँ मैं flow of charge के बारे में अब देखो मैंने flow of charge तो लिखा है बट इस flow of charge में दो बात important होती है एक तो ये जो charge होगा वो किस में होगा motion में होगा ये बात तो clear है फिर जब दो flow गएगा उनों जो motion है वो हो सकता है उसका जो velocity होगा वो constant हो हो सकता है उसका जो velocity हो क्या हो not constant मतलब वो क्या हो variable भी हो सकती है अगर मनल उसकी जो velocity है वो change होती है इसका मतलब कि वो motion हमारा कैसा है accelerated motion है ये तीन बार हमने अभी सीखा है एक तो charge है वो uniform velocity से movement करेगा और एक में हमारे पास वो variable velocity से movement करेगा जब वो हमारा particle या charge अगर uniform velocity से movement करता है तो उस branch को हम बोलते है current electricity ठीक है और अगर मालो वो हमारे पास किसी भी variable velocity से चलता है तो उसको हम बोलेंगे electromagnetism ठीक है तो फिलाल इस unit में हमारा discussion क्या है only current electricity के बारे बारे मतलब कि charge can flow with flow of the charges with constant velocity ठीक है flow of charge with constant velocity ठीक है ये हमारा आज का इस lecture का main motto है अब देखो जब भी कभी हमारे पास ये जो चार्ज है वो constant velocity से move करेगा इसका मतलब ये हुआ कि उसका जो moment होगा हमारे पास कैसा होगा steady होगा इसका मतलब ये हुआ कि वो time के accordance उसका जो velocity है time variable नहीं है ठीक है उसका velocity क्या रहना है constant रहना है ठीक है अब देखो इसमें हमारे पास जो flow of charge होता है वो basically किसी conductor में हो सकता है किसी insulated की भी अगर हम बात करें तो वो भी हो सकता है semi conductors में हो सकता है मतलब ये जो flow of charge है ये हमारे पास depend करता है अलग लग type की situation भी और ये जो flow of charge हमारा होता था ये same होता है same as flow of water जिस परकार से हमारे पास पानी बहता है उसी परकार से हमारे पास charge भी flow करती है और अगर मैं इसका एक और example लिखूं तो यहां पर लिख सकते हो heat flows जिस परकार से heat flow करती है अगर मालो हमारे पास कोई road है किसी insulating strain के साथ हमने बांध रखी है और अगर माल इसकी नीचे हम को heat प्रोवाइड करते हैं तो यह क्या करता है यह यहां से gain करेगा और दीरे दीरे वो heat क्या होती जाएगी साइड में transfer होती जाएगी है ना तो इस तरह का जो process हमारे पास होता है वही सेम हम flow of charge में आज पढ़ने वाले हैं अब देखो जब हम flow of charge की बात करेंगे तो मेरे पास सबसे पहला question यह arise होता है कि भी flow of charge किसी भी particular conductors के अंदर वो कौन सी चीज है जो बार-बार flow करती है मतलब मैं इसको यह कह सकता हूँ की current carriers in current carriers की बात करते है current carrier क्या होता है देखो current carrier मतलब जो चीज current को carry करे anything that can carry current जो भी चीज current को carry करता है वो कहलाएगा current carriers सबसे पहले हम बात करते हैं types of materials materials हमने कितने पार्सन डिवाइड किया है three types में कौन-कौन सा solid, liquid और gas हम सबसे पहले बात करते हैं conductors के लिए और conductor हमारे पास कैसा होता है एक तो हो सकता है वो solid हो एक हो सकता है वो हमारे पास liquid हो हो सकता है वो हमारे पास कैसा हो गैसियस स्केट में हूँ है ना तो अगर वो मालो हमारे पास सोलिड है तो देखो सोलिड के अंदर एक पर्टिकल से या एक एटम से दूसरे एटम के बीच में कोई भी गैप नहीं होता मतलब कि वो क्लोजी पैक्ट स्ट्रक्चर होता है जिसमें एक एटम दूसरे एटम से विल्कुल बॉंडिड होता है तो अगर मालो में किसी एक पर्टिकलर एटम को मॉमेंट कराऊं तो क्या पोसिबल होगा नहीं हो सकता तो वहाँ पे चार्ज कैरी पॉन करता है इलेक्ट्रोंस आर्दर चार्ज कैरियर इन सोलिर कंड़क्टर सोलिर के अंदर चार्ज कैरी ओनली कोन करता है इलेक्ट्रोंस करते है लिक्विड के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे क्या होता है कि जो बॉन्ड होता है एक्टम के बीच का वो थोड़ा सा लिूज होता है और एस कंड़े तो सोलिर तो यहाँ पे भी हमारे पास कोन करता है इलेक्ट्रोंस करते हैं और कई बार हमारे पास कटाइन्स और अनाइन्स भी कर जाते हैं ठीक है लिक्विड फो में जैसे तुमने पढ़ा होगा इलेक्ट्रोंस के अंदर ठीक है वहाँ पे हमने बैटरीज बगरा पढ़ी जी और गैसिस में क्या आता है हमारे पास सिरफ क्या होता है पर्टिक्लर एटम या आइन्स मूँ करते हैं जैसे इन्वारमेंट में मूँवेंट करते हैं यह हमारे पास होता है गैसिस अब हमारे पास ये तो हमने पढ़ा कि लिक्विड के अंदर तो only electrons होंगे, लिक्विड के अंदर positive negative ions होंगे और gases के अंदर कि आप डारेक्ट एटम भी मुमेंट कर सकता है, ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं, electric current के बारे लिए, electric current क्या होता है हमने अभी अभी discuss किया था कि flow of charge, जो होता है वो क्या कर आएगा हमारे पास electric current कहलाता है electric current, electric current को हम कहते हैं, flow of charges, ठीक है with respect to time जब भी कभी हमारे पास time के according, अगर chance carriers flow करते हैं, तो कहके लाएगा हमारे पास electrical current कहलाएगा इसका मतलब हम यह भी लिख सकते हैं, कि IO होगा, वो हमारे पास होगा charge upon time यह हमारे पास आया basic definition, what is electric current, the charge per unit time कि कितना समय के अनुसार charge flow करता है, वो हमारे पास कहलाएगा current ठीक है, अब हमने क्या काम करा, इस current को हमने कुछ parts में divide कर दिया कैसे divide किया, एक तो हमने बात की, आई, average की और एक हमने बात करी, instantaneous current की instantaneous current क्या होता है, जब भी कभी हमें किसी particular instant of time के पर फाइलोड करना हो बतलब, add to any instant और इसका मतनब होता है, हमारे पास total duration के अंदर कितना current pass out हुआ इसको हम क्या लिखेंगा, I average हमारे पास होता है, change in charge upon a change in time ठीक है, कहने का मतलब ही कि total charge लिखो, upon a total current वो हमारे पास क्या आजएगा, I average आजएगा, ठीक है, लेकिन, instantaneous का मतलब क्या होता है instantaneous का मतलब हमारे पास होता है, अगर मैं average को limit लगा दू, delta T tends to zero अगर यह वाले situation होती ही कि हमारा जो current है, बहुत ही बिल्कुल ही zero time period के लिए change हो रहा है change in charge कितना है, delta T tends to zero, इसका मतलब समय हमारे पास change इतना है, zero time to change हो ही नहीं रहा, तो charge भी change ही होगा, वो जो current हमारे पास आता है, वो कहलाता है instantaneous current और इस form को हमने पढ़ा है कि I instant हमारे पास क्या होता है, DQ by DT इसको भी तो लिख सकते हैं न, इसको भी I instant क्या होगा, limit delta T tends to zero और delta Q by delta T, और इसके अगर मैं limit किये जो form है, उसको मैं यह भी तो लिख सकता हूँ, D by DT of Q कि क्यों change होता है with respect to time, फिक है, अब इसके बारे पे तोड़ा अशा और हम discuss करते हैं यहां से हमने देखा कि I instant जो होता है, वो होता है DQ by DT और यहां से DQ की value कितनी मिलेगी, I instant into me DT, ठीक है, मैं यहां पे I instant की बाजा है, only I लिख रहा हूँ, ठीक है तो DQ कितना मिला, I into me DT, अगर मालो मुझे total charge निकालना हो, तो क्या करना पड़ेगा यहां पे, integrating both sides तो क्या मिला हमें, DQ का integration, integration of I DT, ठीक है, और DQ का integration होता है, Q is equal to I integration of DT यह हमारे पास आ गया total charge, at any instant, कि हमारे पास कभी भी instantaneous current के लिए जो भी हमारे पास charge मिलेगा, वो हमारे पास क्या होता है, total charge होगा, और वो कैसे relationship क्या है I is equal to I instant integration of DT तो हमें उसको, लेक्चर को थोड़ा चा और आगे प्रोशीड करते हैं, देखो सबसे पहली बात इसका जो हमारे पास जो current होता है, वो हमारे पास होता है scalar क्यों होता है scalar? क्योंकि देखो, अगर मान लो हमारे पास, यह एक current आता है 5 Ampere और यह हमारे पास आता है 5 Ampere का current और यह भी 5 Ampere का है, दोनों के बीच का angle 90 degree का है और जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ से 5, यहाँ भी 5 तो यहाँ पे हमारे पास जो current मिलता है, वो कितना मिलता है? 10 Ampere कहने का मतलब यह है कि अगर मैं इसके उपर vector सुरूर लगा हूँ, जो कि हम अभी थोड़ा सा पढ़ चुके है 9 class में, उनका जो resultant पढ़ा था, वो हमारे पास आया था, r is equal to root of a square plus b square plus 2ab cos theta, और यहाँ से r का value बनता है, a का square means 5 square plus 5 square plus 2 into 5 into 5 into cos 90, जैसा कि हम जानते है r is equal to root of 5 का square 25, इस 5 का square भी 25 plus cos 90 हमारे पास होता है 0, so 0, तो यह हमारे पास answer मिलता है root 50, ओके अर इसको हम solve करते ही मिलेगा 5 root 2, ठीक है, तो यहाँ से हमें यह पता लगा कि पर जो current है, अगर मैं उसको vectorly add करता हूं, तो उसके value बार पस 5 root 2 आनी चाहिए थी, बट हमने actually क्या देखा कि इस current का value 10 ampere आता है, इसका मतलब it don't follows vectors rule, ठीक है, और vectors rule कौन सा, ट्रेंगूलर ला, ठीक है, यह हमारा वैसे plus one classroom course में आता है, बट हम NTA से level में यह सब चीज़े हम सीख चुके होते हैं, ठीक है, तो current जो होता है, वो basically हमारे पासे के scalar quantity होता है, इसके साथ साथ एक बात आती है, what are the units, इसको measure करने का unit क्या होता है, unit हमारे पास होता है ampere, अगर हमें ampere को define करना हो, तो हम जानते हैं, कि जो current होता है, I वो होता है, Q by T, और अगर मानल निमेरिकली पूछा जाए, तो हम यह भी लिख सकते हैं, क्योंकि value होता है, N, E by T, ओके, तो यहां से मिला, I is equal to Q by T, अगर मैं इसको unit के accordance लिखू, तो current का unit होता है ampere, और charge का होता है coulomb, और time हमारे पास होता है second, तो अगर हमें ampere को define करता है, हम क्या गएंगे, the current is said to be 1 ampere, if the wire can flow a charge of 1 plumb in the time of 1 second, ओके, that is called 1 ampere, उसके बार में हम बात करते हैं, इसका dimension formula, dimension formula क्या होता है current का, basically current को किस से represent करते हैं, वो हमारे पास होता है A, ठीक है, A से हम इसको represent करते हैं, तो चलो अब हम इसका थोड़ा सा numerical practice करते हैं, जो हमने अभी सीखा है, और उसके बादर में आगे proceed करते हैं, देखे, question है, it is given that Q is equal to T square plus 40 plus 5, 40 plus 5 Coulomb, ये हमारे पास चार गीवन है, और हमारे से पूछा है, कि find instantaneous current, find instantaneous current in the given interval of time, instantaneous current at T is equal to 3 seconds, एक पार्ट, और second पार्ट पूछा है, I average कितना होगा, given the time 0 to 3 seconds, sorry, 2 seconds, ठीक है, and also draw graph, ग्राफ या कर, ये तींची हमारे से पूछा है, इस question में, तो देखो, I instant, के लिए हमारे बास expression होता था, I is equal to instant limit delta T tends to 0, del Q by del T, या जिर इसको मैं लिख सकता हूँ, I instant is equal to DQ by DT, ठीक है, और अगर हम Q की value put करते दिये मिलेगा, D by DT of T square 40, T square 40 plus 5, ठीक है, और ये आएगा हमारे पास, instantaneous is equal to 2T plus 4, ampere, ठीक है, अगर मालों किसी particular, अगर मालों मेरे पास जो strength है इस lecture को देखने वालों में, अगर differentiation integration अगर problems है, specially वो lecture अगर बनाना है, तो comment section में जरूर बताएं, ठीक है, otherwise मैं assume कराऊं को आपको differentiation आता है, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, हम जानते है, differentiation d by dx is equal to होता है हमारे पास, x की power n का होता है, x की power n, इसका होता है n x की power n minus 1, तो power आगया आगया और इसमें से कटाएंगे तो आगया, ठीक है, अब instant कहां पे find out करना था, हमें, हमें instantaneous current find out करना था, at t is equal to 3 seconds, so i instant हमारा कितना मिला, 2 in 2, values put करेंगे, plus 4, तो यह आया, 10 MP हमारे बास आगया, instant current, पहला part के लिए, ठीक है, part number 1, second part हम पूछा है, average, i average का formula हमने सीखा था, change in charge appointment time, charge q2 minus q1 upon t2 minus t1, हमारे पास t1 कितना है, 0, t2 कितना है, 2 seconds, तो पहले q2 का value निकावते हैं, क्यों चों हमारे पास 2 seconds, 2 put करेंगे तो, 2 का square, 4, plus 8, plus 5, okay, 13 और 4, 17, कुलाम, q1 का value आएगा, जब 0, tz कॉंट 0 होगा, तो कितना मिला only 5 कुलाम, तो इन सब को देखते में, i average हमारा मिला, कितना q2 minus q1, 17 minus q1 हमारा 5 upon t2 minus t1, 2 में से 0 गया तो 2, यह मिला 12 by 2, that is 6 ampere, ठीक है, एक चीज़ सुनो, अगर मालूब हमारे पास जो average आया है, वो हमारे पास कितना आया, 6 ampere, ठीक है, और इसमें हमें कहा है, कि भी इसका graph भी draw करो, अगर हम मालूब graph draw करेंगे, तो graph कैसा मिलेगा हमें, वो graph हमें मिलेगा यहाँ आई, और यहाँ t, तो graph मिलेगा हमें यहाँ से, ठीक है, यह graph होगा ऐसे, क्योंकि state line की होगा, क्योंकि हमारे पास जो average होगा है, slow, q2 minus q1 by t2 minus, t1 यह हमारे पास आजाएगा, इसका slow, ठीक है, इसी pattern पे हम एक next question और करते हैं, ठीक है, next question हमारे पास आता है, if, i is equal to t square plus, t square plus 1, ठीक है, हमारे पास i का value given है, और हमें कहा है, find, charge q, charge q, throw a cross section, throw a cross section, throw a cross section, between 0 to 3 seconds, between 0 to 3 seconds, also find number of electrons, also find number of electrons, ठीक है, हमें इसके अंदर से पास होने वाले, क्या बताने, एक तो charge बताना है, और number of electrons बताने है, ठीक है, तो देखो, हमें पढ़ा था थोड़े पहले, की क्यों जो होता है, होता है, i integration of dt, ठीक है, तो q net हमारा कितना आएगा, i का value given है, t square plus 1, into dt, integration, limit कहां से कहां लगा होगे, 0 to 3 seconds पे निकालना है, अब integration के लिए हमने पढ़ा था, integration of x की power n dx का होता है, x की power n plus 1 by n plus 1, ठीक है, तो ये कितना मिलेगा हमें देखो, t की power 2 अधी होजाएगा, t की power 1 add upon me 3, 1 है, इसकी power मतब 0, 1 add करोगे, तब t by 1, 1 लिखने को जुरूत नहीं है, अकिला हो गया, t limit कहां से, कहां तक 0 से, ठी, values put करोगे, तांसर क्या मिलता है, देखो 3 का, cube 27 upon 3 plus t का value 3, minus 0, कगी because, सब में की है, इसका answer मिलेगा 9 plus 3, 12 ampere, ये हमारे कुलाम, ये हमारे पास आगे total charge, अब इस question भी बूच लिए हमारे से, find number of electrons, so we know, qe is equal to n into e, so n is equal to qe, q कितना है हमारे पास, 12, electron पे charge 1.6, 10 की power minus 19, इसको दर हम 16 कहीं के मिलेगा, 120 by 16 into 10 की power 19, उपर जाएगा तो, ठीक है, तो इतने से जाएगा, 4, 4 जा 16, और 4, 3 जा 12 और 30, ठीक है, तो ये मिला हमें 2 और 8, 15, तो ये मिला 7.5 into 10 की power 19, जैसा कि मैं पहले भी discuss कर चुका हूँ, कि अगर हमारे पास ये number fraction में आता है, या decimal में आता क्या लिखोगे, 75, 10 की power plus 18, ठीक है, ये हमारे पास number of electros, ठीक है, next lectures में हम discuss करेंगे,